जब से ईशान किशन ने भारत और पाकिस्तान के मैच में पाकिस्तान के खिलाफ नंबर पांच बल्लेबाजी करते हुए बयासी रनों की शानदार पारी खेली है, तब से हर कोई ये कयास लगा रहा है कि अगर केएल राहुल की team india में वापसी होती है तो फिर ईशान किशन किस नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए हमें नजर आएंगे। अगर देखा जाए तो अगर नंबर पाँच पे केएल राहुल खेलेंगे फिर हो सकता है कि ईशान किशन ओपनिंग करते हुए नजर आए रोहित शर्मा के साथ, क्योंकि शुभमन गिल अभी ओपनिंग कर रहे हैं उनके साथ, लेकिन अच्छा फॉर्म नहीं चल रहा है उनका। पिछले दस बारह पारियों से वो ढंग की एक भी पारी नहीं खेल पा रहे हैं। अगर देखा जाए दस बारह पारियों पर नजर डाली जाए तो एक दो अर्धशतकीय पारियां आपको नजर आ जाएंगी, लेकिन लगातार वो स्ट्रगल करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन आपको बता दें कि gautam gambhir ने एक बयान दिया है ईशान किशन और केएल राहुल को लेकर। चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं कि उनके हिसाब से नंबर पाँच पे किसे बल्लेबाजी करनी चाहिए। मुझे बताइए कि चैंपियनशिप जीतने के लिए क्या महत्वपूर्ण है, नाम या फॉर्म? अगर रोहित या विराट ने इस तरह का प्रदर्शन किया होता तो क्या तब भी आप ये कहते कि उनकी जगह केएल राहुल को लिया जाना चाहिए? जब आप विश्व कप जीतने के लिए तैयारी कर रहे होते हैं तो आप नाम नहीं देखते, आप फॉर्म देखकर उनका आकलन करते हैं। आप उस खिलाड़ी का चयन करते हैं जो अच्छा प्रदर्शन कर सकता है और आपके लिए विश्व कप जीत सकता है। मेरा मानना है कि ईशान किशन ने वो सब कुछ किया है जिससे कि उन्हें विश्व कप टीम में प्राथमिकता मिलनी चाहिए, केवल इसलिए क्योंकि वो ईशान किशन है और उसने बहुत अधिक अंतर्राष्ट्रीय मैच नहीं खेले हैं। आप कह रहे हैं कि केएल राहुल को उन पर प्राथमिकता मिलनी चाहिए, लेकिन अगर ईशान किशन की जगह विराट कोहली और रोहित शर्मा होते तो क्या आप कहते कि उनके स्थान पर केएल राहुल को रखना चाहिए? इसका जवाब है नहीं। gautam gambhir ने तो अपनी राय साफ कर दी है कि नंबर पाँच पे केएल राहुल के ऊपर आपको ईशान किशन को तरजीह देनी चाहिए और ईशान किशन को ही मौका देना चाहिए कि वो नंबर पाँच पर बल्लेबाजी करें। और आपको बता दें कि यही राय india के तमाम फैंस की होगी, क्योंकि ईशान किशन जिस तरह की अच्छी फॉर्म में है, वेस्टइंडीज़ के अगेंस्ट उन्होंने तीन मैचों की ओडीआई सीरीज खेली थी, फिफ्टी प्लस स्कोर किया था और यहाँ भी पाकिस्तान के खिलाफ जहाँ बड़े-बड़े बल्लेबाज विराट कोहली, रोहित शर्मा, श्रेयस अय्यर, शुभमन गिल ये सब नहीं चले, वहां ईशान किशन आए, बयासी रनों की शानदार पारी खेली, हार्दिक पांड्या के साथ एक अच्छी पार्टनरशिप करी और टीम को एक डिसेंट टोटल तक पहुंचाया। अगर सोचिए ईशान किशन और हार्दिक पांड्या रन नहीं बनाते तो क्या होता पाकिस्तान के खिलाफ team india का स्कोर, बहुत ही शर्मनाक स्कोर हमें देखने को मिलता। तो इसलिए शुक्र करना चाहिए ईशान किशन का कि वो नंबर पाँच पर आए और एक शानदार बल्लेबाजी दिखाई। बाकी आपको क्या लगता है कि नंबर पाँच पर ईशान किशन को खेलना चाहिए या फिर केएल राहुल को? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।